हलो दोस्तों वेलकम बैक टो योट्यूब चैनल आटो गेर प्लस आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे एलेक्ट्रिक स्कूटर जो पिछले साथ सालों से इंडिया में अपनी सेल्स को बरकरार रखा है और उसके पास आपको नॉन लाइसेंस जैसे सारे स्कूटर में मुझूद आया यह इतने सेफीचर हैं कि मैं क्या ही बताएं तो वीडियो पूरा देखें दोस्तों ताकि आपको सारी इंफोरमेशन आपको इसमें पता चल सके सबसे पहले मैं आपको इसमें बता देता हूं कि इसमें क्या की highlight point है क्यों आपको इसको buy करना चाहिए तो इसकी buying guide है सबसे पहले जो मुझे सबसे अच्छा attractive चीज लगा है दोस्तो तो इसका है range है आप भी agree करोगे कि range एक electric scooter में सबसे important चीज होती है एक बार complete चार्ज में आपको 160 km का एक full चार्ज पर आपको ये range देगी इसकोटर ऐसा company का मानना है and second इसका key highlights है दोस्तो इसका जो top speed है आपको 80-90 km per hour के speed में आपको मिल जाता है इसका top speed तीसरी बात दोस्तो इसका motor जो आपको मिलने वाला है इसका motor का आपको peak power आपको 3.8 kW का मिलने वाला है दोस्तो तो ये 3 kW के ऊपर कोई भी motor होता है तो वो motor काफी अच्छा होता है दोस्तो चोधा point है दोस्तो इसका alloy wheels अभी तक कोई भी scooter में अभी तक 14 इंच का maximum alloy wheels आपने सुना होगा बट इस scooter में electric scooter में आपको 16 इंच का alloy wheels के उपर tubeless tire आपको देखने मिलता है दोस्तो ये काफी अच्छा experience होनेगा लग भग आपको scooter के साथ एक bike का भी experience देखने मिलेगा दोस्त पाच्वा point है दोस्तो इसका battery battery अगर आपके electric scooter की अच्छे हो तो बाकी कोई बात ही क्या कहना दोस्तो बैटरी आपको इसको मिल जाता है 72 volt का at the rate 50 AH पे इसको आप अगर watt में convert करते तो आपको 3.6 kilowatt का battery मिल जाएगा दोस्तो तो इसका मतलब जो आपको range मिलेगा और जो battery मि तरह का यह game changer इसलिए कहा जाता है क्योंकि काफी समय के बाद ओकी नवा ने एक ऐसा scooter launch किया है competition में ओला को मद्दे नजर रखते हुए क्या यह beat कर पाएगा चलिए आगे देखते हैं इसकी और features क्या होते तो वीडियो में आप बने रही है दोस्तो सबसे पहले बात कर लेत इसकी सबसे अच्छी बात दोस्तों यह है कि यह battery आपको detachable मिलेगा अगर आप बड़े बड़े अपाट्मेंट में रहते हो तो simply आपको इसकी battery आपको scooter से निकालके आपको घरों मिले जाके आप चार्ज कर सकते हो हैं इसको चार्ज करने के लिए आपको सिफ तीन से चार अगंट आपको लगने वाले दोस्तों बढ़ते हैं इसके next topic पे next topic पे दोस्तों इसके motor के उपर है motor के पावर के जैसे कि मैंने की फेचस में बताया है इसका motor आपको 3.8 kilowatt का पाव के साथ पीक पावर के साथ आपको मिलने वाला है और उसकी भी warranty आपको 3 years के लिए मिलेगी First time Okinawa आपको इसमें belt drive center mount motor देने वाला है दोस्तों तो इसका performance काफी अच्छा होने वाला है और इसके talk भी काफी अच्छे होने वाली है इसका मतलब सब combined लिए आप देखा जाए तो battery motor के साथ आपको एक powerful pack performance मिलने वाला है scooter के जरीए बात करते हैं इसके अगले features के उपर दोस्तों तो इसके features में आप देखा जाए तो इसका जो console है यह completely different है previous Okinawa scooter के सबसे आपको completely digital में देखने मिलता है Bluetooth से connectivity मिलेगा एंड इसको आप से भी आप connect कर सकते mobile में तो काफी smart सा digital console दिया हुआ है दोस्तों एंड इसमें आपको console में क्या के देखने मिलता है इसमें बैटरी का स्टेटर्स, music control, turn-by-turn, navigation, call notification, OTA updates और दोस्तों आपको कुछ important features में आपको बता देता हूं जो इसमें scooter में आपको मिलेंगे वह फस्ट है आप देखा जाए तो Bluetooth connectivity है फिर इसमें इंजन में अभी इंटर्डूस हुआ है तो यह smart scooter में आपको इसमें भी देखने मिलता है अगर आपके stand लगा हुआ हो तो आपकी scooter स्टार्ट नहीं होगी and front में आपको कुछ इसमें glove box देखने मिल जाते हैं and bag holder के लिए आपके लिए hooks देखने मिल जाता है charging socket भी आपको मिल जाता है and आपका comfort right के लिए आपको suspension में front में आपको telescopic box देखने मिलेगा and rare में आपको twin sing arm suspension देखने मिल जाता है दोस्तों काफी अच्छा है दोस्तों and सबसे अच्छा point इस scooter में मुझे लगा है जो अभी तक का electric scooter में है इसका boot space boot space में under seat में आपको 40 liters का आपको space मिलने वाला है ऐसा आपको okinawa guarantee करता है बट देखा जाए का थोड़ा सा narrow boot space है बट आप उसमें एक full face helmet easily आप इसमें रख सकते हैं दोस्तों इसमें आपको कुछ colors भी मिलते हैं देखने मिल जाता है आपको glossy black देखने मिल जाता है आपको ash gray colors आपको देखने मिल जाता है यह सारे तीनों scooters के colors आपको gloss में ही देखने मिलता है दोस्तों इस scooter की price पड़ जाती है आपको 1,21,866 all India में rates है दोस्तों यह एक showrooms and यह inclusive fame subsidy है इसका मतलब इस price में आपको fame subsidy जो central government दे रहे वो इसमें include है इसके अलावा आपको state subsidies इसमें मिलने वाले है तो maybe आपको screen पर देख सकते हो कि state subsidies कौन सी है देली में आपको scooter यह 1,3866 में पर जाती है महराश्रा में 1,3866 गुजरात में 1,1866 में राजस्तान में आपको 1,14,866 में और उरिजा में आपको 1,16,866 देखा जाए तो आपको कम से कम कम से कम 5,000 तो आपको minimum से सब्सेडी आपको देखने ही मिल जाता है दोस्तों तो आपको यह वीडियो हमारा कैसा लगा आपको information दी गए अच्छी लोगों तो हमारे वीडियो को like कर दिजिए ऐसे ही information को आपको ताकि आगे future वीडियो में मिल किता रहे तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिजिए थैंक्स पर वाचिंग और वीडियो दोस्तों